Lallantop की जो चुनावी यात्रा है वो इस वक्त Madhya Pradesh में मौजूद है और Madhya Pradesh में भी हम झाबुआ ज़िले में हैं। मैं आपको बता दूं, ये है दाल पानी। ये पानी जो है ये हरा हरा, इसके ऊपर क्या लगाया आपने? ये दाल है, ये पानिया है और ये बाफला। पहले इसको मैं चख लेता हूँ। बहुत लाजवाब टेस्ट है इसका, करारेपन से सिकी हुई है और इसमें जो घी का टेस्ट आ रहा है, लग रहा है कि उसे उसमें फ्राई किया गया है। ये धनिया और मिर्ची की चटनी है, तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं।
Brought to you by Sensodent K.
अभी लेके आए Sensodent K, टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
देखिए, Lallantop की जो चुनावी यात्रा है वो इस वक्त Madhya Pradesh में मौजूद है और Madhya Pradesh में भी हम झाबुआ ज़िले में हैं। झाबुआ ज़िले का ये है रानापुर रोड और ये गांव है लखपुरा का। Lallantop की चुनाव यात्रा निकलती है तो आपको चुनावी मुद्दे दिखाते हैं, लोगों से बातचीत दिखाते हैं, ग्रामीण परिवेश दिखाते हैं, किस हाल में वो गांव है, क्या स्थिति है, सारी चीज़ें दिखाते हैं। लेकिन साथ ही साथ आपको दिखाते हैं लोकल डिशेस, लोकल खान पान और किस तरीके से वो दुनिया में अपनी जगह बना रहा है। इस वक्त मेरे पीछे जो सिक रहा है ये देखकर कुछ लोग अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि कंडों पर कुछ चीज़ें सेकी जा रही हैं। कुछ लोग इसे बाटी के रूप में जान सकते हैं, कुछ लोग इसे और भी किसी चीज़ में समझ सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं ये है दाल पानी। दाल पानी जो है वो यहाँ की प्रसिद्ध लोक डिश है और ये ऐसी डिश है जो आदिवासियों के द्वारा इसका इजाद किया गया और अब ये राजघरानों तक भी कई जगहों पर पहुंच गई है। कैसे बनता है, क्या इसका स्वाद होता है, आप तक ज़रूर पहुंचाने की कोशिश करूंगा। लेकिन जिस तरीके से बन रहे थे उसे दिखा देखकर मतलब मुझे ऐसा लगा कि ये डिश Lallantop के दर्शकों तक ज़रूर पहुंचानी चाहिए और आदिवासी इलाके की ये प्रमुख डिश है, तो जो बना रहे हैं मैं उनसे ही बात करके समझूंगा कि वो क्या कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं आप अभी?
पानी सेक रहे हैं।
पानी सेक रहे हैं। तो ये इसकी सिकाई इसी तरीके से होती है कंडों के ऊपर?
हाँ, कंडों के ऊपर।
अच्छा, लेकिन ये पानी जो है ये हरा हरा, इसके ऊपर क्या लगाया आपने?
ये ये खाकरे के पत्ते बोलते हैं इसको।
हम्म खाकरे के पत्ते।
हाँ।
अच्छा, तो ये पत्ते में रख के सेके जाते हैं क्या?
हाँ, पत्ते में रख के सेके जाते हैं।
हम्म देखिए, इसको लेकर एक जो परंपरा है यहाँ की लोगों की, वो ये भी है कि इसका जो इजाद हुआ था वो आदिवासियों ने अपनी ज़रूरत के हिसाब से किया था। तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से जब इसका इजाद हुआ तो हुआ ये कि पहाड़ी इलाकों में, आदिवासी इलाकों में, दूर दराज के इलाकों में गेहूं जो है उतनी आसानी से नहीं मिलता था, गेहूं का आटा उतनी आसानी से नहीं मिलता था और होता था तो काफ़ी ज़्यादा महंगा भी होता था। तो ऐसे में मक्के के आटे का प्रयोग करके उन्होंने ये बनाने की शुरुआत की और जब मक्के के आटे से इसको बनाया और इसको सेकने लगे अपने भोजन के रूप में परोसने के लिए, तो उस वक्त ये बिखरने लगा और बिखरते बिखरते फिर उन्होंने क्या किया, एक प्रयोग के तौर पर इसे पत्ते में लपेटा और फिर सेका और ये सिक गया। तो वहाँ से इसकी शुरुआत ऐसे बताई जाती है कि इस तरीके से इसकी शुरुआत हुई। अच्छा, ये जो है ये मक्के के आटे का है पानिया, तो इसको आपने कैसे तैयार किया?
हाँ।
इससे पहले का प्रोसेस क्या होता है, पहले क्या करते हैं, शुरुआत कैसे होती है इसको बनाने की?
पहले आटा लेते हैं थाली में बड़ी मक्का का।
मक्की का, हाँ।
फिर नमक डालना, हल्दी, दूध डालो और फिर पानी लगा के फिर बनाने।
अच्छा, पानी लगा के फिर उसको आटे की तरह वो कर लिया जाता है, मसलते हैं उसे।
हाँ, मसलते हैं।
तो वो कित तो वो ज़्यादा ज़्यादा पतला रखते हैं, टाइट रखते हैं, कैसा होता है वो?
हाँ, फिर छोटे लोया बना के ने पत्ते पर थोड़ा टाइट, ज़्यादा टाइट भी नहीं, मीडियम।
हाँ हाँ, उसको मीडियम रखते हैं और फिर उसको घिसते हैं।
हाँ। हाँ।
फिर उसके बाद
छोटे छोटे लोहे बना के पत्ते पे रखते हैं।
छोटे छोटे लोहे बना के उसको आप पत्ते पे सजा लेते हैं, एक बहुत सारे लोहे एक साथ बना लेते हैं।
हाँ।
फिर उसके बाद क्या करते हैं,
फिर कंडे जला के और फिर सेकते हैं।
फिर, फिर ये वाला प्रोसेस आ जाता है, यहाँ कंडों को यहाँ पे ला के रख देते हैं।
फिर हाँ, फिर ये वाला है। हाँ।
अच्छा, और यहाँ पे लाके उसको सेका जाता है पलट पलट के।
हाँ।
ये पानी के साथ ये गोल गोल जो रखे ये क्या चीज़ है?
ये गेहूं के आटे के हैं, इसको बाफले बोलते हैं।
ये गेहूं के आटे से बने हुए हैं और ये बाफले कहलाते हैं।
हाँ।
तो ये इस इसका आटे में क्या खासियत होती है, इसके आटे में क्या लगता है?
इसमें गेहूं का आटा और थोड़ा सा मक्का का, हल्दी, अजवाइन और मीठा सोडा डालते हैं।
अच्छा, मीठा सोडा थोड़ा सा डालते हैं।
और तेल डालते हैं थोड़ा मोइन के लिए,
अच्छा, तेल मोयन के लिए, ताकि वो नरम रहे, टाइट ना रहे ज़्यादा।
नरम रहे, टाइट नहीं रहे। फिर इस फिर इसको उबाल के नहीं यहाँ सेक लेते हैं।
अच्छा ठीक है, अब आपने ये बना लिया। अच्छा, इसको उबाला भी जाता है पानी के अंदर पहले, पानी में उबालने के बाद निकाल के फिर यहाँ पे आप सेकते हो इसे।
हाँ, फिर उबाल फिर सेकते हैं। हाँ।
अच्छा, तो जब ये यहाँ पे सिक जाएगा तो इसका पानी का और इनका बाफलों का काम पूरा हो जाएगा।
हाँ, पूरा हो जाएगा। फिर कढ़ाई में इसको फ्राई करते हैं।
अच्छा, इनको आप ले जाके अंदर कढ़ाई में फ्राई करोगे। किस चीज, कौन क्या डालते हैं उसमें?
हम्म, घी डाल के।
अच्छा, देसी घी।
हाँ।
देसी घी डाल के उसमें इसको फ्राई करते हैं और फिर इसको किसके साथ खाया जाता है? दाल के साथ।
दाल के साथ।
तो जो दाल आप लोग बनाते हैं, तैयार करते हैं, वो कौन सी दाल होती है?
तुअर की और पानी के साथ उड़द चने की बनती है, पर लोगों की फरमाइश रहती है, जो दाल चाहिए वही देते हैं।
अच्छा, तो ज़्यादातर कौन सी डिमांड रहती है?
अभी तो फ़िलहाल तुअर की खाते हैं रेगुलर में अभी।
तुअर की दाल की डिमांड ज़्यादा रहती है।
और जिसका उड़द खाने का रहता है उनके लिए वो बना देते हैं।
अच्छा, जो उड़द मांगते हैं उनको उड़द बना देते हैं।
हाँ।
और साथ में जो आपकी थाली लगती है उसमें और क्या क्या होता है इनके अलावा? दाल, पानी है।
दाल पानी, सलाद, चावल।
अच्छा, ये अच्छा, ये सारी चीज़ रख के आप एक थाली तैयार करते हैं और इस तरीके से जो है दाल पानी का स्वाद लोगों को यहाँ पे दिया जाता है।
हाँ, और चटनी, मिर्ची।
हमें लोगों ने ये भी बताया कि यहाँ का बड़ा ऑथेंटिक टेस्ट है, बड़ा नेचुरल टेस्ट, जो नेचुरल तरीके से बनाया जाता है।
वही स्वाद यहाँ पे आपको मिलता है। तो हम लोग आए हैं, टेस्ट भी करेंगे, आपको स्वाद पहुँचाएंगे भी लल्लनटॉप की तरफ से कि कैसा है ये। बाकी ज़बान तक आपको स्वाद लेना है तो आपको फिर ख़ास तौर पे झाबुआ के इलाके में आना होगा। इस आदिवासी लोगों की जो ये बस्तियां हैं, जो ये गांव हैं, इनके बीच आकर यहाँ पे असली टेस्ट लेना होगा। हम फ़िलहाल टेस्ट लेते हैं आपकी तरफ से और आप तक पहुँचाएँगे। तो ये हम लोगों का मैंने आपको दिखाया कैसे दाल पानिया बनता है और अब हमारे सामने थाली के अंदर दाल पानिया रख दिया गया है। ये दाल है, ये पानिया है और ये बाफला, ये बाफला है।
हाँ।
हरी मिर्च साथ में दी गई है, प्याज है और ये जो चटनी है ये किस चीज़ की है?
ये धनिया और मिर्ची।
धनिया मिर्ची, ये धनिया और मिर्ची की चटनी है, तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं। दो तरीके की दाल रहती है, तो ये दाल कौन सी है?
ये तुअर की।
तुअर की दाल है। और दूसरी दाल कौन सी रहती है?
हाँ। वो उड़द चने की मिक्स बनाते हैं।
उड़द चने की दाल, जो खट्टी मीठी दाल आप बता रहे थे।
खट्टी मीठी तो यही बनाते हैं तुअर की।
अच्छा ये, और दूसरी वाली जो दाल होती है वो?
हाँ। वो उड़द चने की, वो ऑर्डर पे बनाते हैं।
अच्छा, वो ऑर्डर पे बनाते हैं। ठीक है, वो भी टेस्ट करेंगे। पहले इसको मैं चख लेता हूँ और आपको एक बार थोड़ा सा टेस्ट अगर मैं बता पाया तो, क्योंकि मैं फूड ब्लॉगर बहुत बड़ा नहीं हूँ, हमारी चुनाव यात्रा है, कवरेज के लिए आए हैं, कोशिश करता हूँ। हम्म। बहुत लाजवाब टेस्ट है इसका, मतलब मैं डिफाइन नहीं कर सकता हूँ, इतना बढ़िया है। जिस करारेपन से सिकी हुई है और इसमें जो घी का टेस्ट आ रहा है, लग रहा है कि उसे उसमें फ्राई किया गया है। दाल बहुत अच्छी है, तुअर की दाल ये है, हरी मिर्च है, प्याज है, लाजवाब टेस्ट। मतलब मैं रिकमेंड करूँगा, ये मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है, मैं ऐसा बोलता नहीं हूँ, लेकिन अगर आप झाबुआ आएँ दाल पानिया ज़रूर खा के जाएँ। लल्लनटॉप की चुनावी यात्रा जारी है, देखते रहिए, और भी वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे। पीछे है गोविंद, मेरा नाम है विपिन, शुक्रिया।